पूरा देश ये मानकर चल रहा है कि BJP की सरकार केवल हरियाणा में फंसी है, लेकिन तीन चार घटनाक्रम Maharashtra में ऐसे हुए हैं जिनसे ये मैसेज साफ जा रहा है कि BJP के बिना भी Maharashtra में सरकार बन सकती है। और वो तीन चार घटनाक्रम क्या है मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे Saamana जो मुखपत्र है Shivsena का, उसने तल्ख लाइन उसमें ली है Shivsena ने, और वो तल्ख लाइन क्या क्या लिखा है आप देखिए। उन्होंने बोला है, Saamana में लिखा है कि Maharashtra की जनता का रुझान सीधा और साफ है, अति नहीं, उन्माद नहीं, वरना खत्म हो जाओगे, ऐसा जनादेश ईवीएम की मशीन से बाहर आया है। मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस को आखिरी समय तक ये आत्मविश्वास था कि ईवीएम से केवल कमल ही बाहर आएगा, मगर एक सौ चौंसठ में से तिरसठ सीटों पर कमल नहीं खिला। दरअसल एक सौ चौंसठ सीटों पर भाजपा लड़ी थी और जब तक ये लग रहा था कि एक सौ एक जीतेगी, लेकिन वो एक सौ पाँच जीत चुकी है और छप्पन सीटें आई हैं Shivsena के खाते में। आगे Shivsena के मुखपत्र में ये लिखा है कि यह महाजनादेश नहीं है बल्कि जनादेश है केवल, इसे मानना पड़ेगा। जनादेश जनता के फैसले को अपनाकर बड़प्पन दिखाना पड़ता है। Maharashtra में अपेक्षा से अलग नतीजे आए हैं। दो हज़ार चौदह में गठबंधन नहीं था, दो हज़ार उन्नीस में गठबंधन के बावजूद सीटें कम हुई हैं। अच्छा, दोनों पार्टियों की सीटें कम हुई हैं, BJP की भी कम हुई हैं, Shivsena की भी कम हुई हैं। कम सीटों पर लड़े भी थे वो, बहुमत मिला, लेकिन कांग्रेस NCP मिलकर सौ सीटों पर पहुंच गई। ये एक तरह से सत्ताधारियों को सबक मिला है। ये बड़ी बात है जो Saamana में लिखा है कि सत्ताधारियों को सबक मिला है। उनका साफ इशारा BJP की तरफ है, Shivsena की तरफ नहीं है। वो आगे से Saamana में लिखा हुआ है कि जिन नेताओं ने NCP को छोड़कर कमल को अपनाया था उनको एक तरह से मात मिली है, और जो NCP के घर में सेंध लगाने की कोशिश कर रहे थे, NCP पचास को क्रॉस कर गई क्योंकि चौवन सीटें हो गई, और जिस कांग्रेस का नाम और निशान नहीं था वो चौवालीस सीटें जीत आई हैं। तो जिनकी वो बात कर रहे थे कि जिन लोगों ने NCP छोड़ी, BJP का दामन थामा, वो दरअसल सतारा के उदयन राज भोंसले की बात कर रहे थे। शिवाजी के वंशज जो NCP के टिकट पर सांसद चुने गए थे वहाँ से, और बाद में उन्होंने BJP ज्वाइन की और इसके लिए अपनी सांसदी गंवा दी, BJP से खड़े हुए तो इसमें हार गए। तो Shivsena की तरफ से ये एक मैसेज गया है। दूसरा मैसेज गया है, ये तस्वीरें देखिए, aditya thackeray का जो चुनाव क्षेत्र है जहां से जीत के आए हैं worli, वहां पर ये पोस्टर लग गए हैं और साफ लिखा है भावी मुख्यमंत्री। तीसरी बड़ी बात, udhav thackeray ने साफ कह दिया है कि अब फिफ्टी फिफ्टी के फॉर्मूले पर वर्क करना होगा। जो बात हमारी पहले हुई थी उसको रिविजिट करना पड़ेगा और बात करनी होगी कि हाँ, Shivsena की क्या भागीदारी हो, अब BJP बड़े भाई के तौर पर नहीं है। चौथी बड़ी बात जो हुई है बाला साहब थोरात की तरफ से हुई है। कांग्रेस के अध्यक्ष हैं बाला साहब थोरात Maharashtra के, उन्होंने कहा है कि अगर Shivsena NCP के साथ मिलकर सरकार बनाती है तो कांग्रेस उसे समर्थन कर सकती है, लेकिन हमें आला कमान से बात करना पड़ेगा और उसके लिए Shivsena को पहले प्रपोजल लाना पड़ेगा। Shivsena प्रपोजल नहीं लाई है। एक तरह से ये साफ होता जा रहा है कि Shivsena एक नया एक्सपेरिमेंट करने के मूड में है, BJP को सबक सिखाने के मूड में है। और ऐसे में मैं आपको बता दूं कि छप्पन सीटें हैं Shivsena के पास और सौ से ऊपर आ चुकी है NCP और कांग्रेस की जोड़ी। आराम से वो लोग सरकार बना सकते हैं। एक सौ पैंतालीस सीटें चाहिए वहाँ बनाने को, अट्ठासी विधायकों की विधानसभा है, वहाँ एक सौ पैंतालीस विधायकों पर सरकार बन सकती है। और ऐसे में क्योंकि कहा जा रहा है कि aditya thackeray मुख्यमंत्री बने, तो NCP के सहयोग से और समर्थन से बाहर से अगर कांग्रेस समर्थन देती है तो चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं aditya thackeray. और ऐसे में BJP Maharashtra से एकदम बाहर हो जाएगी और ऐसे में सत्ता में रहेगी तो Shivsena दोबारा BJP को डेंट कर सकती है जो सत्ता में नहीं रहेगी। तो ये बड़ी खबर है, अपडेट इस पर करते रहेंगे, नज़र बनाए हुए हैं कि आगे Shivsena क्या फैसला लेती है। आप देखते रहिए India News, सब्सक्राइब करें खबर। Thank you, नमस्कार।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।